ये माना मेरी जान मोहब्बत सजा है, मजा इसमें।
गोरा रंग, ऊंचा कद और हैंडसम लुक वाले एक ऐसे अभिनेता जो एक्टर बनने से पहले एक फेमस मॉडल रह चुके थे।
रात कली एक ख्वाब में आई और गले का
सेवेंटीज़ के दशक में बॉलीवुड में सबसे ज़्यादा फीस लेने वाले एक्टर्स में शुमार एक ऐसे शख्स जिनकी एक झलक पाने को लड़कियां बेताब रहती थीं।
ओ लड़के मक्खन से झगड़ मत अपन से, हंस कर कर ले बात।
पुणे फिल्म इंस्टीट्यूट से गोल्ड मेडल हासिल कर चुका वो चमकता सितारा जिन्होंने एक फिल्म में उस समय के फ्लॉप अभिनेता अमिताभ बच्चन के साथ एक फ्रेम में खड़े होने तक से इनकार कर दिया था।
बेताब दिल की तमन्ना।
लेकिन क्या आप जानते हैं कि बाद के दिनों में ये ऐसी गरीबी का शिकार हुए कि उसी अमिताभ बच्चन से इन्हें मदद मांगनी पड़ी और अमिताभ के साथ एक छोटा सा रोल करने के लिए मिन्नत करनी पड़ी।
जा जल्दी भाग जा, नहीं बाबा नहीं, बोलता हूँ भाग जा, नहीं बाबा नहीं, अरे जा जल्दी भाग जा।
क्या आपको पता है कि इन्होंने जिस गर्लफ्रेंड के लिए अपनी पत्नी से नाता तोड़ लिया, उसी ने इन्हें डिच कर छोड़ दिया?
तुम जो मिल गए हो तो ये लग।
और क्या आप यकीन करेंगे कि कभी जिस सुपरस्टार एक्टर को उनके चाहने वाले अपने दिलो दिमाग में बसाया करते थे, उसी के सगे भाई ने उनको अपने घर से निकाल दिया और अपनी दूसरी पत्नी की मौत के बाद इन पर लगे संगीन इल्ज़ाम में इन्हें लंबे समय तक जेल में ज़िंदगी बितानी पड़ी।
गंगा तेरा पानी अमृत झरझर बहता जाए।
तो कौन थे ये अभिनेता, क्यों और कैसे इनकी ज़िंदगी अर्श से फर्श पर आ गई और कौन था इसके लिए जिम्मेदार? जानेंगे और भी बहुत कुछ। आप देखते रहिए बॉलीवुड के रोचक किस्से वेदिका के साथ।
कान में झुमका, चाल में ठुमका, कमर पे चोटी लटके, हो गया दिल का पुर्जा पुर्जा।
दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं जाने माने वेटरन एक्टर naveen nischol की। बॉलीवुड की चकाचौंध भरी दुनिया में चढ़ते सूरज को सलाम करने और डूबते सूरज से किनारा कर लेने के किस्से जब सुनाए जाते हैं तो अभिनेता naveen nischol का नाम खास तौर से लिया जाता है। लेकिन naveen की ज़िंदगी किसी और ने नहीं बल्कि इन्होंने खुद ही बर्बाद कर डाली और इसके पीछे की सच्चाई हम आज के अपने इस शो में विस्तार से बताएंगे। 18 मार्च 1946 को लाहौर में एक बंगाली परिवार में जन्मे naveen nischol की पढ़ाई बेंगलोर के मिलिट्री स्कूल से हुई थी।
बेहद स्टाइलिश दिखने वाले नवीन ने पहले मॉडलिंग में हाथ आजमाया और कामयाब भी रहे। 60 के दशक में दिल्ली में मिस्टर इंडिया कॉन्टेस्ट का प्राइमरी राउंड जीतकर फाइनल राउंड के लिए मुंबई पहुंचे तो अपने पिता के दोस्त और तब के जाने माने फिल्म डायरेक्टर मोहन सहगल से मुलाकात की। सहगल साहब ने नवीन को सलाह दी कि वो पुणे जाकर फिल्म इंस्टीट्यूट में दाखिला लेकर एक्टिंग सीखें। उन्होंने कहा कि जब तुम हीरो बनने के लिए ज़रूरी सारी चीज़ें अच्छे से सीख जाओ तो फिर मेरे पास वापस आना। पुणे में naveen nischol अपने बैच में टॉप कर गोल्ड मेडलिस्ट बन गए। वहां से लौटने के बाद मोहन सहगल ने अपने वायदे के मुताबिक उन्हें अपनी फिल्म सावन भादो में कास्ट कर लिया। इस फिल्म में उनके ऑपोजिट रेखा ने काम किया था और उनकी भी ये पहली फिल्म थी।
कान में झुमका, चाल में ठुमका, कमर पे चोटी लटके, हो गया दिल का पुर्जा पुर्जा।
1970 में रिलीज हुई ये फिल्म सुपरहिट साबित हुई और इसके बाद तो उनके सामने फिल्म निर्माताओं की लाइन लग गई।
हो तेरा रंग है नशीला, अंग अंग है नशीला, रंग है।
अगले साल यानी 1971 में उनकी पांच फिल्में रिलीज हुईं, जिनमें बुढ़ा मिल गया, नादान, संसार, गंगा तेरा पानी अमृत और परवाना शामिल थीं। परवाना वही फिल्म थी जिसमें अमिताभ बच्चन नवीन के मुकाबले एक बहुत छोटी सी भूमिका में आए थे। कहा जाता है कि naveen nischol के सिर पर घमंड इस कदर हावी हो गया था कि उन्होंने फिल्म के प्रमोशन के दौरान अमिताभ के साथ फोटो सेशन करवाने से इनकार कर दिया था। अगले साल आई फिल्म विक्टोरिया नंबर 203 ने भी खासा रंग जमाया। 1973 में उनकी एक के बाद एक छह फिल्में आईं, जिनमें दो को आज भी याद किया जाता है। पहली थी रामसे ब्रदर्स की फिल्म धुंध, जिसे अब तक की बेस्ट हिंदी थ्रिलर फिल्मों में से एक माना जाता है। 1973 में नवीन की फिल्मों में एक और फिल्म हंसते जख्म के गीत आज भी सबकी जुबान पर रहते हैं। ये फिल्म देवानंद के बड़े भाई चेतन आनंद ने बनाई थी और इसमें उनकी लिव इन पार्टनर प्रिया राजवंश ने नवीन के ऑपोजिट काम किया था। naveen nischol की फिल्म हंसते जख्म की शूटिंग का एक किस्सा मशहूर है कि एक दिन वो अपने कॉलेज के कुछ मित्रों के साथ रात भर पार्टी करते रहे और सुबह शूटिंग के लिए तैयार होकर सीधे सेट पर पहुंच गए। फिल्म के निर्देशक चेतन आनंद ने उनकी आंखें देखी और समझ गए कि ये रात भर पार्टी करके आए हैं। चेहरे की हालत ऐसी थी कि चेतन आनंद ने नवीन की आंखों पर एक खास लेंस लगाकर शूटिंग करने की कोशिश की, लेकिन इससे भी कोई फायदा नहीं हुआ और शूटिंग रोकनी पड़ गई। इससे नुकसान हुआ और इंडस्ट्री में ये बात फैल गई कि नवीन काम के प्रति लापरवाह हो गए हैं।
कोई फूल न खिलता, ये कली भी न होती।
मशहूर गीतकार, लेखक और फिल्म निर्देशक गुलजार ने जब बतौर निर्देशक अपनी पहली फिल्म मेरे अपने की तैयारी शुरू की तो उनकी पहली पसंद भी naveen nischol ही थे। फिल्म मेरे अपने में जो किरदार विनोद खन्ना ने निभाया है वो पहले नवीन को ही मिलने वाला था।
इसी तरह मनोज कुमार की सुपरहिट फिल्म रोटी कपड़ा और मकान और दीवार में जो किरदार शशि कपूर ने निभाए थे, वो भी पहले naveen nischol को ही ऑफर किए गए थे। इन दोनों ही फिल्मों में अमिताभ बच्चन हैं, जिन्हें अहंकार में डूबे naveen nischol बहुत छोटा कलाकार मानते थे, इसलिए नवीन ने इन फिल्मों में अभिनय करने से इनकार कर दिया था। पर जब ये फिल्में रिलीज हुई तो सुपरहिट साबित हुई, जिसका नवीन को बहुत पछतावा हुआ। naveen nischol ने जितनी रफ्तार से फिल्म जगत में अपनी पहचान बनाई, उतनी ही जल्दी शोहरत उन्हें छोड़कर जाने भी लगी। वजह थी साथी कलाकारों का सम्मान न करना, शूटिंग के वक्त तरह-तरह के नखरे करना और निर्माता निर्देशकों की सलाह को तवज्जो ना देना। बताया तो ये भी जाता है कि मौका मिलने पर naveen nischol पत्रकारों को भी अपमानित करते रहते थे, जिस वजह से पत्रकार धीरे-धीरे naveen nischol की खबरों को छापना ही बंद करने लगे। और एक दिन वो भी आया जब मुंबई के मेट्रो थिएटर में एक फिल्म के प्रीमियर पर जब नवीन पहुंचे और अपनी लंबी गाड़ी से उतरे तो मीडिया वाले उनकी ओर लपके, लेकिन जैसे ही फोटोग्राफरों को पता चला कि ये naveen nischol हैं तो उन्होंने अपने कैमरे नीचे कर लिए। वहीं बात करें naveen nischol की निजी जिंदगी के बारे में तो कहा जाता है कि इनकी जिंदगी में कई औरतों का आना जाना लगा रहा और नवीन कपड़े की तरह लड़कियां बदला करते थे। फिल्मों में आने से पहले ही naveen nischol ने देवानंद की भांजी नीलू कपूर से शादी कर ली थी, जो शेखर कपूर की बहन थी। उनसे नवीन को दो बेटियां भी हुई, जिनके नाम रखे गए नौमिता और नताशा। कहते हैं इसी रिश्ते के कारण उनका देवानंद के परिवार से करीबी रिश्ता भी बन गया था और इसी वजह से उन्हें चेतन आनंद ने हंसते जख्म में प्रिया राजवंश के साथ उतारा था। लेकिन जल्द ही ये सब बदलने लगा। नवीन की गहरी दोस्ती उस दौर की एक हीरोइन पद्मिनी कपिला से हो गई।
हम दोनों मिलके कागज पे दिल के चिट्ठी लिखे।
बात इतनी बढ़ी कि साल 1976 में इनकी पत्नी नीलू और नवीन का तलाक हो गया। लेकिन इसी बीच पद्मिनी कपिला ने एक दूसरे शादीशुदा मर्द से दोस्ती बढ़ा ली, जो थे उस दौर के मशहूर फिल्म निर्माता प्रकाश मेहरा। और इस तरह naveen nischol ने जिस औरत के लिए अपनी पत्नी को छोड़ा, वही औरत किसी और के लिए इन्हें छोड़ के चली गई। जहां तक जानकारी मिलती है, नवीन की जिंदगी में इस दौरान एक और औरत आई जिसका नाम था पिम्मा। ये एक शादीशुदा महिला थी जो दिल्ली स्थित अपने पति से दूरी बनाकर नवीन के साथ लिव इन में रहने लगी।
के जहां मिल गया।
लेकिन फिर कुछ दिनों बाद नवीन से उनकी अनबन शुरू हो गई और पिम्मा अपने पति के पास वापस लौट गई। इसके बाद नवीन की ज़िंदगी में दस्तक दी एक और तलाकशुदा महिला ने, जिनका नाम था गीतांजलि। कुछ ही दिनों बाद दोनों ने शादी कर ली। यहाँ बताते चलें कि एटीज़ के दशक से ही naveen nischol अपने भाई प्रवीण निश्चल के साथ मुंबई के खार में रहते आ रहे थे, जहाँ बाद में उनकी पत्नी गीतांजलि भी रहने लगी थी।
लेकिन साल 2006 के फरवरी महीने में उनके भाई प्रवीण निश्चल ने नवीन को पत्नी समेत अपने घर से बाहर निकाल दिया, क्योंकि दोनों में जबरदस्त झगड़ा हुआ था। फिर कुछ ऐसा हुआ जिस पर किसी को यकीन नहीं आ रहा था। दरअसल इसके तीन महीने बाद नवीन की पत्नी गीतांजलि ने इस दुनिया को अलविदा कह दिया। वो अपने पीछे एक खत छोड़कर गई थी, जिसमें उन्होंने अपने पति नवीन और उनके भाई पर कई बड़े आरोप लगाए थे। गीतांजलि ने लिखा था कि नवीन उनके साथ बहुत बुरा बर्ताव करते हैं और शराब पीकर जानवर बन जाते हैं। पुलिस ने naveen nischol और इनके भाई को गिरफ्तार कर लिया। अदालत में लंबे समय तक मुकदमा चला और naveen nischol को काफ़ी साल जेल में ही गुजारने पड़े, लेकिन बाद में उन्हें बेल मिल गई और वो बाहर आए। लेकिन नए सिरे से ज़िंदगी शुरू करने के लिए उनके पास अब कुछ भी नहीं बचा था, क्योंकि अपनी गलतियों की वजह से वो सब कुछ गंवा चुके थे। फिर कुछ सालों तक यूं ही किसी तरह naveen nischol की ज़िंदगी बस चलती रही। वो काम पाने के लिए इधर उधर धक्के खाते रहे। बाद के वर्षों में naveen nischol ने छोटे पर्दे यानी टीवी पर काम करना शुरू कर दिया था। वो दूरदर्शन पर प्रसारित कई सीरियल्स में नजर आए, जिनमें रिश्ते नाते, देख भाई देख, आहट, दाल में काला, फरमान, चूड़ियाँ, आशीर्वाद आदि प्रमुख थे। 19 मार्च 2011 को naveen nischol अपने दोस्तों निर्माता गुरदीप सिंह और अभिनेता रणधीर कपूर के साथ होली मनाने मुंबई से पुणे जा रहे थे। रास्ते में उन्होंने गुरदीप को गाड़ी का एसी कम करने के लिए कहा। गुरदीप के एसी कम करने के कुछ ही देर बाद नवीन को दिल का दौरा पड़ा और मौके पर ही उनकी मौत हो गई। फिल्म जगत में naveen nischol को उनके शानदार अभिनय और विवादास्पद छवि दोनों के लिए ही लंबे अरसे तक याद रखा जाएगा। जब भी इस अभिनेता की बात चलेगी तो ये भी ज़रूर नसीहत मिलेगी कि हमें कैसे ज़िंदगी जीनी चाहिए और किन गलतियों से बचना चाहिए। सफलता को कभी भी सिर पर नहीं चढ़ने देना चाहिए और ना ही किसी के साथ कभी बुरा व्यवहार करना चाहिए, क्योंकि कोई नहीं जानता कि समय कब कैसी करवट ले ले और कब किसकी किस्मत पलट जाए। कहा जाता है दुनिया में कुछ भी हमेशा के लिए नहीं होता। तो दोस्तों, आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा comment करके ज़रूर बताइएगा। इसी तरह की कुछ और अनसुनी कहानियों के साथ अगले एपिसोड में आपसे फिर होगी मुलाकात। तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त। नमस्कार।